नमस्कार, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो लेक्चर में। और अभी हम पढ़ रहे हैं Media Management में आईएनएस। आज हम पढ़ेंगे आईएनएस यानी Indian newspaper society. Indian newspaper society formalise हो गया है, अब इसे Indian and Eastern newspaper society के नाम से जानते हैं। ये एक, अ, जो है ऑर्गेनाइजेशन है जिसका रोल होता है, अ, जो भी हमारे इंडिया में फ्रीडम ऑफ प्रेस है उसको प्रो-, प्रोटेक्ट करना, उसको प्रो-, जो है प्रमोट करना। और इसकी जो फा-, शुरुआत हुई थी, इस्टेब्लिश्ड हुआ था, ये 1939 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली इंडिया में है। ये एक तरीके से जितने भी, अ, न्यूज़पेपर इंडिया में जितने भी न्यूज़पेपर्स होते हैं उनके बारे में पूरी तरीके से बात करता है, खासकर प्रिंट मीडिया की बात होता है इसमें। देखिए इसमें क्या होता है कि जो लोग भी आईएनएस के मेंबरशिप होते हैं वो मीटिंग करते हैं गवर्नमेंट के थ्रू कि क्या-क्या प्रॉब्लम्स उन्हें फेस करना पड़ रहा है इस समय न्यूज़ इंडस्ट्रीज़ में, न्यूज़पेपर की जितने भी इंडस्ट्रीज़ उसमें उन्हें क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करने पड़ रहे हैं। इस तरह की सभी प्रकार से इस बारे में यहाँ डिस्कशन, अ, किया जाता है। इसके साथ साथ इसमें जो आईएनएस के रिप्रेजेंटेटिव मेंबर्स हैं वो 990 मेंबर्स हैं, जिनको कि न्यूज़पेपर और, अ, पीरियडिकल और मैगजीन को लेकर है। इसके साथ साथ देखिए इसका जो काम यही होता है, जैसे आप देख रहे हैं कि इस समय ज़्यादातर लोग जो भी ऐड दे रहे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ज़्यादा दे रहे हैं। लोगों को लग रहा है कि नहीं इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ज़्यादा बूम कर रहा है और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ऐड देना ज़्यादा बेनिफिट है। तो इससे क्या हो रहा है कि जो प्रिंट मीडिया का रेवेन्यू है बहुत कम हो रहा है, क्योंकि आपको पता है कि पेपरों की जो रेवेन्यू ज़्यादातर होती है वो किससे होती है, वो एडवर्टाइजमेंट से होती है। तो इंडियन न्यूज़पेपर्स, अ, इंडस्ट्रीज़ जो है इस समय बहुत बड़ा प्रॉब्लम फेस कर रहा है एडवर्टाइजमेंट का, और ये इसलिए हो रहा है क्योंकि प्रिंट, अ, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया बहुत बूम हो रहा है। तो इस चीज़ के बारे में भी आईएनएस में डिस्कशन की जाती है, इस बारे में मंथन किया जाता है और क्या सही होगा उस बारे में लोगों को अवेयर किया, अ, जो लोग इस पे जुड़े हुए हैं उनसे बात किया जाता है, उनको बताया जाता है और उनसे ये चीज़ें यहाँ चलती रहती हैं। तो आप देख रहे होंगे ये था नोट्स, और उम्मीद है कि ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं एक और नए लेक्चर में।